नमस्कार स्टूडेंट्स, आज हम स्कॉर्पियन जो बिच्छू है उसके एक्सटर्नल फीचर्स का जो पार्ट फर्स्ट है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो स्कॉर्पियन जो है संघ आर्थ्रोपोडा का सदस्य है और उसका जो सब फाइलम है वो है इसका चेलिसिरेटा, क्योंकि इसमें चेलिसिरा नामक अंग पाए जाते हैं। और उसके बाद एरकनिडा यानी मकड़ी के वर्ग का सदस्य है, स्पाइडर के वर्ग का सदस्य है। और इसमें एरकनिडा की खासियत है कि इसमें चार जोड़ी जो है वो पैर पाए जाते हैं और गण है स्कॉर्पियोनिडा और जीनस है पेलेमनियस या इंडियन स्कॉर्पियन। तो जैसा हम देख रहे हैं कि ये जो जानवर है इसके अगर शरीर को ऊपर देखें तो ये देखा जाए तो दो मुख्य भागों में वैसे सतही तौर पर बटा हुआ है। एक तो है ये सामने वाला अग्र चौड़ा भाग और एक ये पीछे का पतला जो है जिसको हम भ्रमवश कह देते हैं पुच्छ भाग, लेकिन ये वास्तव में पुच्छ नहीं है, ये इसका उदर पश्च भाग है। तो पूरा का पूरा शरीर अगर हम देखें तो दो मुख्य भागों में बटा हुआ है। सबसे पहले इसमें जो सबसे अग्रस्थ भाग है वो है इसका प्रोजोमा या शिरोवक्ष भाग होता है, ये इसका शिरोवक्ष भाग है। और उसके बाद इसमें यदि अपन देखें तो इसका जो ये वाला जो भाग है ये इसका प्रोजोमा भाग है और ये वाला भाग जो है ये इसका पूरा जो है वो पश्च भाग है, ये ऑपिस्थोजोमा कहलाता है। ये पूरा जो बिच्छू है ये इसका डोर्सल व्यू है या पृष्ठ तल पर कैसा दिखता है वो है। और ये जो है ये इसका अधर तल पर जंतु कैसा दिखता है वो है। तो ये स्कॉर्पियन का जो पृष्ठ और अधर तल के जो चित्र हैं, पूरा जो शरीर है वो जो है वो दो मुख्य भागों में बटा हुआ है। अब हम आगे की डिटेल की ओर चलते हैं। तो सबसे पहले अगर अपन देखें तो जो हमारे इस लेक्चर फर्स्ट है इसकी अगर अपन बात करें तो हम निम्न ये जो बिंदु है उस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले इसकी इंट्रोडक्शन, उसके बाद स्वभाव निवास स्थान, फिर बाह्य आकारिकी, उसमें भी जैसे आकृति एवं साइज परिमाण, फिर रंग कैसा होता है शरीर का, कलरेशन, और शरीर के देह के भाग कितने हैं जैसे प्रोजोमा और ये उदर भाग ऑपिस्थोजोमा जो अपने स्तर पर फिर दो भागों में बटा हुआ है, मीजोजोमा मध्यकाय और मेटाजोमा पश्चिकाय। और फिर उसके बाद शरीर के जो पाए जाने वाले विभिन्न जो बाह्य छिद्र हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो जैसे मैं आपको बता दूं, जैसे ये है पूरा का पूरा प्रोजोमा, ये वाला पूरा भाग है प्रोजोमा, और ये पूरा यहाँ से लेकर और यहाँ तक ये ऑपिस्थोजोमा है। ये पूरा का पूरा जो है यहाँ से। और फिर प्रोजोमा अपने स्तर पे दो भागों में बटा हुआ है, एक तो मध्यकाय मीजोजोमा, यहाँ से लेकर यहाँ तक मीजोजोमा, और फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक अंतिम पश्च उदर भाग या मेटाजोमा कहलाती है। और ये जो पूरा शरीर है, अब इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके थोड़ी सी भूमिका मैं आपको बता दूं। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि बिच्छू जो है ये संघ आर्थ्रोपोडा का सदस्य है और उसमें भी वर्ग एरेक्निडा का सदस्य है। और वैसे तो एरेक्निडा में बिच्छू के अलावा सामान्य मकड़ी, बरूथी, माइट जिसको हम कहते हैं किलनी टिक जो कुत्तों और गायों और इन सब जो मवेशियों में पाए जाते हैं, और इसके अलावा मिथ्या बिच्छू स्यूडो स्कॉर्पियंस, मिथ्या मकड़ी स्यूडो स्पाइडर्स, कशाधारी बिच्छू, टेलस चाबुक बिच्छू, विप स्कॉर्पियंस, हार्वेस्ट मकड़ी, ये भी जो सदस्य हैं ये जो है ये इस एरेक्निडा वर्ग के सदस्य माने जाते हैं। और इसके बाद अगर अपन देखें तो सबसे पहले जो भाग है उसके बारे में बात करें तो वर्तमान समय में बिच्छू के लगभग 1200 प्रजातियां ज्ञात हैं। खैर अभी और प्रजातियों पर को ज्ञात करने की जो है प्रयास किए जा रहे हैं। और ये जो जितने भी बिच्छू हैं ये अधिकांशतः पृथ्वी के जो उष्ण कटिबंधीय और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र हैं उनमें विशेष रूप से पाए जाते हैं। लेकिन जो बर्फीले अंटार्कटिक के अतिरिक्त जो ये जो क्षेत्र है अंटार्कटिक, उसके अलावा लगभग सभी महाद्वीपों में ये इनके सदस्य विद्यमान हैं। बिच्छुओं की खास पहचान है कि उनका शरीर काफ़ी लंबा होता है और उसमें एक लचीली पुच्छ भाग होती है, लेकिन ये हालांकि इसको भ्रमवश पुच्छ कहा जाता है, ये पुच्छ नहीं है। और उसके अंतिम सिरे पर तीक्ष्ण विषयुक्त दंश उपकरण पाया जाता है। तो ये एक बिच्छू की सामान्य जो अपन चर्चा करें। अब अपन इसके जो पूरी जो भाग है अगर उसकी बात करें अपन तो स्वभाव एवं निवास स्थान की बात करें तो जंतु जो है ये रात्रिचर है और छिप कर रहने वाला आर्थ्रोपोड प्राणी है। और दिन के समय बिच्छू लकड़ी की पुरानी बल्लियों, पत्थरों के नीचे, किन्हीं दो बड़े पत्थरों के बीच में जो दरार है उसमें या मिट्टियों में बिल बनाकर रहते हैं। और बिच्छू अधिकांशतः जो है अगर देखें तो जैसे वन, घास के मैदान और मरुस्थलीय क्षेत्रों में विशेष रूप से पाए जाते हैं। और बल्कि कुछ प्रजातियां तो ऐसी हैं जो पादपों एवं वृक्षों पर भी रहते हैं, और कुछ ऐसी प्रकार की हैं जो गुफाओं में अंधकार में पाए जाते हैं, और कुछ समुद्री जो अंतर्ज्वार क्षेत्र हैं, इंटरटाइडल क्षेत्र हैं, उनमें भी देखे गए हैं। लेकिन अगर हम आसपास के इन सामान्य बिच्छुओं की बात करें तो वो ज़्यादातर मानव निवास स्थानों के पास या उसमें पाए जाते हैं, क्योंकि वहाँ उनके भोजन की मिलने की संभावना अधिक होती है, मकड़ी और जो अन्य अन्य कीट हैं और ये सारी चीज़ें। अब वैसे पृथ्वी पे देखा जाए तो सबसे अधिक बिच्छुओं की जो जैव विविधता है वो कैलिफोर्निया के बाजा क्षेत्र में पाई जाती है। और दूसरी एक बड़ी रोचक बात है कि जब बिच्छू पर पराबैंगनी किरणें अल्ट्रावायलेट लाइट अपन डालते हैं या पड़ती है तो उसके प्रभाव में बिच्छू का जो शरीर है वो हरे रंग की एक चमक उत्पन्न करता है। अब बिच्छुओं की साइज़ की अगर अपन बात करें तो बिच्छू काफ़ी बड़े होते हैं और सामान्यतः तीन से नौ सेंटीमीटर तक लंबे होते हैं। और बिच्छू की सबसे जो छोटी प्रजाति है वो गुफाओं में वास करने वाली टाइफ्लोकैक्टस मिशेली है, जो मात्र नौ मिलीमीटर की है। और बिच्छुओं की जो सबसे बड़ी प्रजाति है वो अफ्रीका में पाई जाने वाली, उत्तरी अफ्रीका में पाई जाने वाली हेडोजीन्स ट्रोग्लोडाइट्स है, जिसकी लंबाई 21 सेंटीमीटर तक हो सकती है। और ये तो खैर आज की तारीख में सबसे बड़े बिच्छू हैं, लेकिन जो कार्बन पूर्व आदिकाल जो थे, कार्बोनिफेरस काल, उसमें पाए जाने वाले बिच्छुओं के कुछ सदस्य छियासी सेंटीमीटर तक लंबे हुआ करते थे। तो ये बिच्छू की थोड़ी सी जो है वो स्वभाव, निवास स्थान और जो उनकी एक सामान्य जानकारी थी। अब अपन इसके उनकी बात करें तो सबसे पहले अगर हैबिट हैबिटेट की बात करें, स्वभाव निवास स्थान, तो बिच्छू जो है वो मांसाहारी होता है और रात्रि के समय यह आर्थ्रोपोड आर्थ्रोपोड जो प्राणी हैं उनका भक्षण करता है, जैसे रात्रिचर कीट, मकड़ी, इन सब का भक्षण करता है और उनको उनका भक्षण करने के लिए ये रात्रि के समय अपने छिपने वाले स्थानों से बाहर निकलकर शिकार करता है। आवश्यक होने पर बिच्छू अपने साथियों का भक्षण भी कर सकता कर सकता है, जिसे कैनिबलिज्म कहते हैं या स्वजातीय भक्षण कहते हैं। और बिच्छू अपने छटपटाते हुए शिकार प्राणियों को अपने विषैले दंश से मार देता है। नर और मादा पृथक होते हैं और प्रजनन के समय बिच्छू नर और मादा अनुरंजन प्रक्रिया को अंजाम देते हैं और जिसके दौरान ये दोनों परस्पर एक दूसरे के जो बड़े जो नखर हैं उनको पकड़कर संगम नृत्य या मेटिंग डांस करते हैं। अब बाह्य आकारिकी की अगर अपन बात करें तो शेप और साइज सबसे पहले आकृति परिमाण। बिच्छू का शरीर लंबा, सकरा और सखंड होता है, लॉन्ग नैरो सेगमेंटेड होता है। और अगर हम उसकी बात करें तो इसमें इसके पृष्ठ अधर तल पर जंतु चपटा होता है, डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होता है। देह की लंबाई तीन से नौ सेंटीमीटर की होती है। हालांकि सबसे छोटी प्रजाति मात्र नौ मिलीमीटर की है।
टिफ्लोकैक्टस मिशेली। और सबसे बड़ी जो है हेडोजीन्स ट्रोग्लोडाइट्स 21 सेंटीमीटर की। वैसे भारत में मिलने वाली जो सबसे बड़ी प्रजाति है पेलेमनियस स्वामरडर्मी 15 सेंटीमीटर की होती है। और इसके अतिरिक्त एक और अन्य प्रजाति बुथुस टेमुलस 8 सेंटीमीटर तक बड़ा होता है। रंग की बात करें तो कटिबंधीय क्षेत्र में पाए जाने वाले बिच्छू चमकीले काले रंग के होते हैं और रेत में पाए जाने वाले जो सदस्य हैं वो गहरे पीले रंग के होते हैं और ऊपरी सतह का रंग जो है वो अधर सतह, निचली सतह से अधिक गहरा होता है। तो ये जो इसके सामान्य आकारिकी की अगर हम बात करें तो ये फिर हम बिच्छू का, क्योंकि हम अब इनके शरीर के जो विभिन्न भाग हैं उनको डिटेल में अपन करेंगे। तो ये है देखिए, ये प्रोजोमा है जो अग्रकाय अपन मान सकते हैं और ये प्रोजोमा है और यहाँ से लेकर यहाँ तक ऑफिस्थोजोमा है जो अपने स्तर पर मीजोमा और मेटाजोमा में बैठा हुआ है, बटा हुआ है। और ये चार जोड़ी टांगे हैं, ये इसकी पेडिपेल्प है, पदस्पर्शक हम इसको मानते हैं सबसे बड़े जो होते हैं। और ये चेलिसेरा है, इसलिए चेलिसेरेटा में रखा जाता है। ये इसके दो मध्यवर्ती नेत्र हैं पृष्ठतल पर और ये पार्श्व नेत्र हैं जो दो से पाँच जोड़ी पाए जाते हैं। तो ये पूरी जो है इसकी, और ये है इसकी अधर तल पर चित्र। तो देखिए ये, ये है, यहाँ से ये चार जोड़ी टांगे निकल रही हैं और ये जो ये स्टर्नम है, प्रथम जो खंड है उसके त्रिकोणाकार स्टर्नम है। फिर उस, उसके पास जो है वो मीजोजोमा के जो भाग हैं उसमें देखें तो ये जननिक प्रच्छेद है जिसके नीचे जननिक छिद्र पाया जाता है। इसके बाद तीन से छठे खंड तक जो मीजोमा खंड है उसमें एक एक जोड़ी श्वसन रंध्र पाए जाते हैं जिनको स्टिग्माटा कहते हैं। पुस्तक फुफ्फुस में ये खुलते हैं। और ये सातवां खंड है, देखिए सातवां खंड है और ये वाला। और उसके बाद शुरू होता है जो पूरा का पूरा जो पुच्छ रूपी भाग, हालांकि पुच्छ नहीं है, भ्रमवशी पुच्छ की तरह लगता है, जिसके अंत में एक गुदा पाई जाती है अधर तल पे, मध्य अधर तल पे और पश्च तल पर दंश उपकरण स्टिंग एपरेटस, ये देखिए ये पाई जाती है स्टिंग एपरेटस। तो अब अपन इसके डिटेल की बात करें तो बिच्छू का जो शरीर है एक संपूर्ण काइटिनी बाह्य कंकाल द्वारा आस्तरित रहता है और बिच्छू के देह में कुल 18 सेगमेंट होते हैं और शरीर जो है वो दो मुख्य भागों में बटा हुआ होता है, जैसे अग्र प्रोजोमा या सेफेलोथोरैक्स जिसमें छः खंड होते हैं और एक पोस्टीरियर ऑफिस्थोजोमा, पश्च ऑफिस्थोजोमा एब्डोमेन उदर भाग कहलाती है जिसमें बारह खंड होते हैं और ये फिर ऑफिस्थोजोमा अपने स्तर पर फिर बटता है, बटा हुआ रहता है। मीजोजोमा मध्यकाय जिसमें सात खंड होते हैं और पश्चकाय या मेटाजोमा, जिसमें पांच खंड होते हैं। तो मीजोजोमा को कई बार हम उदर पूर्व भी कह देते हैं, प्री एब्डोमिनल भाग, और मेटाजोमा को पश्च एब्डोमेन भाग भी कह देते हैं। अब प्रोजोमा की अगर अपन डिटेल में बात करें तो थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, ये भाग है प्रोजोमा, जैसे मैंने आपको पहले, ये बस इतना सा भाग ये प्रोजोमा है अग्रकाय, और ये बाकी पूरा का पूरा ओपिस्थोजोमा है। तो पहले हम इस प्रोजोमा की बात करें तो प्रोजोमा जो है यह शरीर का अग्र क्षेत्र है, जिसे शिरोवक्ष भाग भी कहा जाता है। और प्रोजोमा बिच्छू के शरीर एवं वक्ष के सन गलन से मिलकर मिलकर बनता है। और प्रोजोमा के अंदर चूँकि छः जोड़ी हैं तो प्रत्येक जोड़ी जो खंड है, प्रत्येक जोड़ी प्रत्येक जो छः खंड है उनमें प्रत्येक में से एक जोड़ी उपांग उत्पन्न होते हैं। और प्रोजोमा भाग में जो है सबसे जो छः जो खंड के जो उपांग पाए जाते हैं उनकी बात करें तो अग्रस्थ जो एक जोड़ी है वो छोटे कीलाभ प्रकरज होते हैं। फिर उसके बाद बड़े आमाप के जो पद स्पर्शक जो बिच्छू की पहचान होते हैं, क्षैतिज तल पर शरीर के आगे आगे चलते हैं। और उसके बाद चार जोड़ी चलन टांगे या वॉकिंग लेग्स होते हैं। अब प्रोजोमा के पृष्ठ या ऊपरी सतह पर अगर हम देखें तो एक बड़ी चतुर्भुजी काइटिनी प्लेट पाई जाती है जिसे कैरापेस कहते हैं, जो अपने अग्रस्थ सिरे पर मध्यवर्ती खांच से दो पार्श्व दाहिनी एवं बाई ललाट पालियों से बटा होता है, फ्रंटल लोब्स में विभक्त होता है। और कैरापेस अगर अपन जो है कैरापेस के मध्य सतह पर, मध्य पृष्ठ सतह पर एक जोड़ी मध्यवर्ती सरल नेत्र पाए जाते हैं जो छोटे गुलिकाओं पर स्थित होते हैं, उभरे हुए होते हैं। और दोनों मध्यवर्ती जो नेत्र हैं वो एक दूसरे के निकट पाए जाते हैं। और इसके अतिरिक्त कैरापेस के अग्र पार्श्व सीमांतों पर दो से पाँच जोड़ी पार्श्व नेत्र पाए जाते हैं, जैसे मैंने आपको बताया। और प्रोजोमा खंड की अगर अपन बात करें तो उसके अधर सतह पर उपांगों के अतिरिक्त तीसरे और चौथे जोड़ी टांगों के बीच में एक छोटी सकरी प्राय त्रिभुजाकार जो है वो प्लेट पाई जाती है, जिसे हम स्टर्नम कहते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इसके लक्षण हैं। अब हम इस ओपिस्थोजोमा की बात करें। ओपिस्थोजोमा जो है वो शरीर का पश्च भाग होता है, एक उदर भाग एब्डोमेन कहलाती है, और यह लंबा सकरा सकंडित क्षेत्र होता है। और ओपिस्थोजोमा अपने स्तर पर फिर एक अग्र चौड़ा भाग उदर पूर्व प्री एब्डोमेन या मीजोमा भाग और एक पश्च भाग सकरा उदर पश्च पोस्ट एब्डोमेन मेटाजोमा भाग में बटा हुआ रहता है। तो पहले मीजोजोमा की बात करें। मीजोजोमा का अग्र भाग प्रोजोमा के ठीक पीछे होता है और उसी के समान चौड़ा होता है, किंतु जैसे जैसे पीछे की ओर यह मीजोजोमा चलता है थोड़ा सा सकरा होता जाता है।
और फिर मीजोमा में सात खंड होते हैं, प्रत्येक खंड के ऊपर एक काइटिनी पृष्ठक प्लेट पाई जाती है, टर्गम पाई जाती है और अधर तल पर अधरक स्टर्नम प्लेट पाई जाती है। और उन दोनों को जोड़ने वाली पार्श्व सतह पर संधिकारी कला या आर्थोडायल मेम्ब्रेन पाई जाती है। मीजोजोमा जो है प्री एब्डोमेन की अगर अपन बात करें तो उसमें निम्नलिखित संरचनाएं पाई जाती हैं। तो सबसे पहले जननिक प्रच्छेद, हम अगर जननिक प्रच्छद बात करें, जेनाइटल ओपेरकुलम, मीजोजोमा का जो प्रथम खंड का जो स्टर्नम होता है, अधरक जो होता है अधर तल पर, वहां पर एक मध्यवर्ती प्लेट की भांति वृत्ताकार द्विशाखीय चलायमान ढापन पट्टिका पाई जाती है, जिसे जेनाइटल ओपरकुलम या ढापन कहते हैं, जननिक प्रच्छद, और उसके नीचे जननिक छिद्र पाई जाती है। अब उसके बाद दूसरे खंड पर इसके संवेदांग पाए जाते हैं, पेक्टाइंस कंकट पट कहलाती है एक जोड़ी, और वो विशेष रूप से जो है वो स्पर्श संवेदी और संभवतः गंध संवेदी होती है। और इसके अतिरिक्त बिच्छू पेक्टाइन की सहायता से अधर तल पर जब चलता है तो उस सतह की प्रकृति और नर या मादा की पहचान का ज्ञान भी करने में पेक्टाइन की सहायता वो लेता है। अब अपन इसके पैलमनियस के बाह्य आकारिकी की बात करें तो उसमें स्टिग्माटा जो है, ये पुस्तक फुफ्फुस जो हैं इसके बुकलंग्स उसके छिद्र होते हैं, श्वसन छिद्र होते हैं। और प्रत्येक तीसरे, चौथे, पांचवें और छठे मीजोजोमा के खंडों में एक एक जोड़ी जो है अधरक, एक एक जोड़ी छिद्र अधरक जो है उसके पार्श्व सीमांतों पर ये पाई जाती है, एक एक स्पाइरेकल पाई जाती है। श्वसन छिद्र जो है पुस्त फुफ्फुसों या लंग्स में खुलते हैं, तो ये श्वसन रंध्र होते हैं, चार जोड़ी पाई जाती है। और पार्श्व तिरछे दरार की भांति श्वसन छिद्र पाए जाते हैं, स्पाइरेकल इनको कहा जाता है या स्टिग्माटा कहते हैं। और मीजोजोमा के सातवें खंड पर कोई उपांग नहीं पाई जाती है, तो ये आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि सातवें मीजोजोमा खंड में कोई उपांग नहीं पाई जाती है। और जबकि अगर हम देखें तो मीजोजोमा के प्रथम जो खंड है, प्रथम जो सेगमेंट है, उसके स्टर्नम पर जेनाइटल प्रच्छेद, फिर दूसरे खंड पर पेक्टाइन पाई जाती है, और तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे खंडों के पार्श्व सतहों पर जो है वो स्टिग्माटा पाई जाती है, या पुस्तक फुफ्फुस के द्वार होते हैं, श्वसन रंध्र होते हैं। और ये संख्या में एक जोड़ी, ये दूसरे खंडों में, और ये संख्या में एक जेनिटल बाकी ये चार जोड़ी होते हैं। तो ये था पूरा का पूरा जो मीजोमा की अगर अपन बात करें। अब अपन मेटाजोमा की बात करें, पश्च उदर भाग पोस्ट एब्डोमेन की बात करें, यह दुबला पतला भाग होता है जिसे भ्रमवश पुच्छ अपन कह देते हैं। और चलते समय बिच्छू इस पतले इस पश्च काय को ऊपर की ओर उठा लेता है मेहराब की तरह, हमेशा बना रहता है चलते समय बिच्छू के ऊपर। मेटाजोमा में पांच खंड हैं जो बेलनाकार होते हैं। वास्तव में ये बेलनाकार वृत्तीय होते हैं और अष्टभुजीय होते हैं अगर अनुप्रस्थ काट में देखें। और प्रत्येक जो खंड है वो पूर्णतः चारों ओर से बाह्य सतह पर काइटिनी वलय से आस्तरित रहता है। और मेटाजोमा के जो अंतिम पांचवा खंड है उसके मध्य पश्च तल पर, पश्च अधर तल पर जो है गुदा पाई जाती है। और अंतिम खंड के थोड़े पश्च सिरे पर एक दंश उपकरण स्टिंगिंग एपरेटस पाई जाती है या टेल्सन पाई जाती है। और इस दंशन उपकरण में एक फूला हुआ आधार होता है, आशय होता है, जिसे वेसिकल कहते हैं अथवा तुम्बिका कहते हैं, एम्प्यूला। और एक मुड़ा हुआ भाग नुकीला स्टिंग या एक्यूलियस होता है। और दंश उपकरण एक लचीली झिल्ली के द्वारा पांचवें, अंतिम पांचवें मेटाजोमल खंड से जुड़ा रहता है। तो ये इसका जो भाग है। अब ये जो पेलिमनियस की बात करें तो इसमें दशन उपकरण जो है, पॉइजन ग्लैंड्स जो है, वो एक जोड़ी विष ग्रंथियां होती हैं और इनकी वाहिनियां जो कंटिका है उसके शिखर पर सूक्ष्म छिद्रों के द्वारा ये दोनों ग्रंथियां खुलती हैं। और सामान्यतः बिच्छुओं का विष कोई विशेष हानिकारक नहीं होता हमारे लिए, लेकिन सहारा मरुस्थल और उत्तरी अफ्रीका में के जो क्षेत्र हैं वहाँ पर पाए जाने वाले जो एंड्रोक्टोनस तथा पश्चिमी तथा जो अमेरिका के केंद्रीय भाग में, यानी उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी क्षेत्रों में केंद्रीय अमेरिका की बात करें तो वहाँ पर मैक्सिको देश एवं संयुक्त राज्य अमेरिका के जो एरिजोना क्षेत्र है वहाँ पर एक सेंट्रूरॉइड्स नामक बिच्छू भी पाई जाती है। तो एंड्रोक्टोनस और ये सेंट्रोनॉइड, इनके विष मनुष्य के लिए हानिकारक होते हैं। और अफ्रीका के जो एंड्रोक्टोनस ऑस्ट्रेलिस है उसका जहर तो काफ़ी तीव्र होता है और मनुष्यों की मृत्यु उसके डसने पर छः से सात घंटों में हो जाती है। उसके बाद अगर हम शरीर के बाह्य छिद्रों की बात करें तो इसमें निम्नलिखित छिद्र पाए जाते हैं शरीर के अलग अलग भागों में। सबसे पहले मुख होता है, अग्रस्थ जो है वो प्रोजोमा के मध्य अधर तल पर मुख पाया जाता है, छोटा होता है काफ़ी। और उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया मेटाजोमा के पश्च अधर तल पर, मध्य पश्च अधर तल पर गुदा पाई जाती है, आहार नाल का अंतिम द्वार होता है। और फिर जेनिटल एपर्चर जो मैंने बताया आपको जननिक प्रच्छेद के नीचे पाई जाती है, प्रथम मीजोजोमल खंड के मध्य अधर तल पर। उसके बाद स्टिग्माटा होती है जो मैंने बताया तीसरे चौथे पांचवें ग्रंथों में। फिर उसके बाद अगर हम देखें विष ग्रंथियां होती हैं जो दंश उपकरण है उसके शिखर पर जो है कंटिका के शिखर पर ये अपने छोटी छोटी वाहिनियों, अपने छोटे छोटे छिद्रों के द्वारा खुलती है। और फिर अंत में जो तीसरी जोड़ी टांग है या पांचवी जोड़ी जो उपांग है, अर्थात तीसरी जोड़ी टांग के कॉक्सा के खंड पर दो एक प्रत्येक कॉक्सा के आधार पर इसकी उत्सर्जन ग्रंथियां, कॉक्सल ग्रंथियां खुलती हैं। तो सबसे पहला छिद्र शरीर में मुख है, आहार नाल का सबसे प्रथम भाग हम मान सकते हैं। फिर इसका गुदा जो आहार नाल का सबसे अंतिम भाग है। फिर उसके बाद जेनाइटल एपर्चर, जननिक छिद्र जो मीजोजोमा भाग में पाई जाती है। फिर स्टिग्माटा संख्या में चार जोड़ी। फिर विष ग्रंथियों की द्वार जो कंटिका के शिखर पर खुलती है और कॉक्सल ग्लैंड ओपनिंग, ये उत्सर्जी ग्लैंड्स होती हैं कॉक्सल ग्लैंड उनके द्वारा। तो ये पूरा का पूरा जो भाग था शरीर में, ये छह मुख्य जो है वो छिद्र या रंध्र या द्वार खोले जाते हैं। तो ये इसका पूरा का पूरा जो भाग है। तो इस तरह से जो शरीर है वो इसका कंप्लीट हो जाता है।